देखा जाए तो ज्यादातर लड़के इसी बात पर ध्यान देते हैं कि कैसे उस लड़की को पटाऊं, कैसे उस लड़की को इम्प्रेस करूं, मगर आप इस बात पर कभी ध्यान नहीं देते कि आप उसे इतने टाइम से इम्प्रेस कर रहे हो, इतने टाइम से पटाने की कोशिश कर रहे हो, क्या वो आपसे पट चुकी है या फिर नहीं पटी है। लड़के लोग ना इस बात पर ध्यान ही नहीं दे पाते क्योंकि उसे इम्प्रेस करने में, उसके ऊपर शो ऑफ मारने में, उसे कैसे भी अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में इतने ज्यादा बिजी हो जाते हैं ना कि आप ये गलती कर बैठते हो। वो लड़की सामने से ही साइन दे रही होती है कि यार मैं तुमसे इंप्रेस हो चुकी हूँ, मगर फिर भी आप पटाने पे लगे रहते हो। वो लड़की सामने से ही आपको बता रही होती है कि यार मैं तुमसे सेट होना चाहती हूँ, मैं फुल टू इंप्रेस हो चुकी हूँ, मगर फिर भी आप उसके पटाने पर ध्यान देते हो। मगर आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप ये गलती नहीं करोगे, क्योंकि अगर कोई लड़की आपसे पट चुकी होगी ना तो ऐसे इशारे आपको जरूर देगी। ठीक है, दो तीन साइन है फ्रेंड, उसको रिपीट मैंने किया है, मगर इस बार मैंने सोचा है कि थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं। तो वीडियो में बनाए रखे अपना प्यार एंड तक बिना वीडियो को स्किप किए हुए। छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर प्रेस जरूर करिएगा। चलिए सबसे पहले पॉइंट की हम बात करते हैं। उस लड़की को इम्प्रेस करने से पहले आपका फ्रेंड एक डाउट में क्लियर कर देता हूं। अगर आप किसी लड़की पर ट्राई मार रहे हो ना, अगर आप उसे इम्प्रेस करने की कोशिश में लगे पड़े हो और आपको ऐसा लग रहा है कि उसे पता नहीं चल रहा, तो आपकी ये सबसे बड़ी गलतफहमी है। इस पॉइंट को फ्रेंड सबसे पहले क्लियर मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि आपको एक बात समझ में आ चुके कि जब हम किसी इंसान को दिखाते हैं ना कि हम तुमसे बेहद मोहब्बत करते हैं या फिर प्यार करते हैं, तो उस इंसान को दिखता है, मगर वो कहीं ना कहीं उस बात को एक्सेप्ट करना नहीं चाहता। इसकी वजह से वो आपको सामने से ही नहीं बताना चाहता है, वो बस आपको हिंट्स देता है जिससे आप समझ सको कि हाँ मैं भी तुम में इंटरेस्टेड हूं या फिर नहीं हूं। तो फ्रेंड अगर आपके ये डाउट है कि आप उसको इतने टाइम से इंप्रेस करने में लगे पड़े हो, पटाने में लगे पड़े हो और आपको ऐसा लग रहा है कि वो समझ ही नहीं रही है, तो आपकी गलत थॉट है। वो समझ रही है, मगर इस दौरान वो आपके सामने बस एक ही हरकत कर सकती है, जैसे कि उसे पता है कि आप उससे फॉलो करते हो, मगर लड़की को बुरा नहीं लगता है। लड़की बार बार पलट पलट के देखती है, लड़की को पता है कि आप उससे बात करना चाहते हो, इसीलिए तो उसी गली से वो बार बार जा रही है, इसीलिए तो उस जगह पर वो बार बार खड़ी हो रही है, इसीलिए तो वो आपको मौका दे रही है कि आप उससे जा करके बात करो। तो भाई ये सब डाउट को आप क्यों हल्के में लेते हो यार? आपको जब दिख रहा है तो फिर भी आप उससे बात करने की कोशिश नहीं कर रहे। आपको पता चल रहा है कि वो आप में इंटरेस्टेड है, मगर फिर भी आप उससे बात करने की कोशिश नहीं कर रहे, तो इसमें बेवकूफ कौन हुआ? आप ही हुए ना भाई। तो इस बात को पहले एक्सेप्ट कर लो। अब यहां पर मैंने आपको कुछ छोटा बड़ा नहीं कह दिया, बस मैंने आपको एक साइन समझाया। अब बात करते हैं फ्रेंड दूसरे साइन की।
दूसरे पॉइंट में मैं आपसे एक सवाल करता हूं कि जब भी आप उस लड़की से बात करते हैं, जब भी आप उस वुमन के पास जाते हैं और आप उससे बात करते हैं तो उसके चेहरों का क्या रिएक्शन होता है? क्या वो बोर फील करती है? क्या वो आपके तरफ अटेंशन देकर बात नहीं करती है, उसका ध्यान कहीं और लगा रहता है, या फिर आपको ऐसी फीलिंग आ रही है कि ये तो जबरदस्ती मुझसे बात करना चाहती है, ये तो कभी बात करने में मुझ में इंटरेस्ट रखी नहीं है, मैं ही इससे बात करने के लिए मरता रहता हूँ। फ्रेंड यहाँ पर फ्रेंड आपको ये चीज बस नोटिस करना, अगर आपको उसके चेहरे का रिएक्शन कुछ खास नहीं लगता तो I am sorry दोस्तों, वो आपको पसंद नहीं करती। मगर इसके बजाय जब भी आप उससे बात करते हो तो बहुत ही ज्यादा वो ब्लश करती है, मतलब कि शर्माती है, मन ही मन मुस्कुराती है और आपको दिखता भी है ये चीज कि शर्मा क्यों रही है जब भी मैं इससे बात कर रहा हूं। तो इसके चेहरे पर 12 बजे थे, मगर जैसे ही मैं इसके पास आया तो इसके चेहरे पर ग्लो कहां से आ गया, क्यों ये इतनी ज्यादा मुस्कान भर ली अपने मन में, क्यों मुस्कुराने लग गई मन ही मन, ये ऐसा क्या हो गया? फ्रेंड इसका मतलब ये हो गया कि उसको आपसे प्यार हो गया है, ठीक है, बस वो आपको बता नहीं रही है, वो तो बस चाह रही है कि आप किसी न किसी बहाने से उसके आसपास आते रहो, और जब आप उसके आसपास नहीं आते तो वो किसी न किसी बहाने को लेकर के आपके आसपास भटकती ही रहती है, मंडराती ही रहती है। तो भाई इस साइन को हल्के में मत लीजिएगा। अब इस साइन के बाद आपको करना कुछ नहीं है, सबसे पहला काम उससे क्लोजनेस बढ़ानी है। धीरे धीरे क्लोजनेस जब बढ़ जाए तो अपने दिल की बात कहने की हिम्मत रखो, क्योंकि भाई लड़की को इम्प्रेस करने के साथ ही साथ उससे अपने दिल की बात भी कहने की हिम्मत रखो। अगर आप नहीं रखते तो जिंदगी भर सिंगल ही रहोगे। करेक्ट है भाई, ठीक है। तो इतने तो गश्त आपके अंदर होना ही चाहिए। प्यार में थोड़ी सी रिस्क तो लेना ही चाहिए। जब वो लड़की आपके इर्द गिर्द मंडरा रही है, जब वो लड़की आपसे बात कर रही है तो ब्लश कर रही है, लड़की को कोई से भी आपके बात का बुरा नहीं लगता है। कई बार तो लड़की आपको ये भी कह देती है कि तुमने आज मुझे टोका क्यों नहीं, तुमने मुझसे आज बात क्यों नहीं किया। अब वो कुछ भी हो सकता है। अगर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बात करते हो, अगर आप कैसे भी बात करते हो उससे, बस उसके चेहरों का रिएक्शन देखिए, आप उसके हाव भाव भी चेक कर सकते हो उसके बात करने का कि वो किस तरीके से बात कर रही है, आपको सिंपली फ्रेंड जवाब मिल जाएगा, ठीक है। बात करता हूं फ्रेंड तीसरे पॉइंट की, बहुत इंटरेस्टिंग है, इसे सुनिएगा जरूर। अगर आप अपने क्रश को इम्प्रेस करने पर लगे पड़े हो और आपको ये चीज कभी समझ में नहीं आ रही कि मेरी क्रश पहले मुझसे किस तरीके से बात करती थी मगर अब बहुत ही ज्यादा पोलाइटली बात करती है, अब वो बहुत ही ज्यादा प्यार से बात करती है और जब भी वो मुझसे बात करती है ना तो बहुत अच्छे तरीके से बात करती है। लड़कियों का बिहेवियर हो या फिर वुमन का बिहेवियर हो, वो हर किसी के साथ एक जैसा नहीं होता है। किसी के साथ वो मुंह टेढ़ा करके बात करती है, किसी के साथ वो बहुत ही ज्यादा जल्दबाजी में बात करती है और किसी के साथ वो ओपनली बात करती है, मगर प्यार से बात वो सिर्फ उन्हीं के साथ करना चाहती है जो उनकी फीलिंग को समझते हैं। अब फ्रेंड यहां पर देखिए दो बात मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहला काम, अगर आप ये चाहते हो उसे इंप्रेस करना और आपको ये पता करना है कि हाँ भैया ये मुझसे प्यार तो करती है, और साथ ही साथ आपके मन में ये भी डाउट है कि इसके इंप्रेशन अपनी तरफ कैसे खींचूं, इसे अपनी तरफ अट्रैक्ट कैसे करूं, तो उसके लिए फ्रेंड आपको उस वुमन का या फिर उस लड़की का इमोशन को समझना पड़ेगा। अब वो मन की फीलिंग हो सकती है या फिर कोई सा भी इमोशन हो सकता है। अगर आप ये चीज समझ जाते हो तो उसे ज्यादा टाइम नहीं लगता है आपको दिल देने में। बस ये चीज समझने की देर होनी चाहिए कि अगर वो मुझे हिंट दे रही है तो मुझे समझ में आ रहा है, अगर वो सैड हो रही है तो मुझे समझ में आ रहा है, अगर वो मुझे देख कर स्माइल कर रही है तो भी मुझे समझ में आ रहा है, अगर वो लड़की के अंदर बेचैनी है कि मैं उससे अगर बात करूं तो ये चीज भी मुझे दिखाई दे रही है। तो इमोशन समझना फ्रेंड यहाँ पर आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है, वरना आपको वो लड़की फ्रेंड घोंचू बोल के निकलते बनेगी कि इस लड़के को मैंने इतने सारे हिंट दिए, इतनी सारी बातें समझाई, मगर इस लड़के को कुछ समझ में नहीं आया। ठीक है, तो ये था आपका डाउट। और इसी के साथ जो मैंने आपको बताया था ना कि वो लड़की अगर आपसे प्यार से बात करने लग गई है, उसके बिहेवियर में ये चीज आपको देखने को मिल रहा है कि पहले लड़की अलग तरीके से बात करती थी, मगर अब अब वो बहुत अच्छी तरीके से मुझे एक्सप्लेन करती है, हर बातें बता देती है, जितने मैं पूछता हूँ उतने वो जवाब भी देती है, कभी-कभी तो एक्स्ट्रा भी बोल देती है और बहुत ही ज्यादा प्यार से बात करती है, जैसे पता नहीं मैंने इसके ऊपर कितने सारा लोन दे रखा हो जितना ये मुझसे डर कर इतने प्यार से बात कर रही है। तो फ्रेंड इस साइन को हल्के में मत लीजिएगा भाई। इस साइन का मतलब होता है कि लड़की पहले आपके बारे में कुछ भी सोचती हो, मगर अब वो आपसे इंप्रेस हो चुकी है, जिसे कहते हैं ना पट जाना, वैसा कुछ हो चुका है, इसलिए वो अब आपसे प्यार से बात कर रही है, इसलिए वो आपको अपनी इमोशन को समझाने पर लगी पड़ी है ताकि आप समझ सको कि मैं तुमको इंप्रेस हो चुकी हूँ तुमसे, बस तुम्हें मुझसे बात करने की मुहूर्त निकलवाने की देर है। अब यहाँ पर डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से उससे बात करते हो। ठीक है मेरे भाई, तो यहाँ पर फ्रेंड मैंने आपका तीन डाउट क्लियर किया, वैसे देखा जाए तो छह डाउट था मगर तीनों डाउट क्लियर कर दिया। अब बाकी के फ्रेंड आपके और भी कुछ डाउट हो और आप चाहते हो कि अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया जाए तो उसके लिए फ्रेंड इस वीडियो का पार्ट टू कमेंट जरूर करिएगा। अगर आप नहीं कर पा रहे तो इंस्टाग्राम पर भी आप मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, यूजर नेम है कैलाश राय टू पॉइंट ओ, तो फॉलो जरूर करिएगा भाई। बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो पे एक लाइक कर देना, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर प्रेस जरूर करिएगा। और आजकल देख रहे हैं दोस्तों वीडियो शेयर नहीं हो रही है यार, शेयर किया करो प्लीज भाइयों। धन्यवाद जो आपने इस वीडियो को।